ओम शांति। चलिए आज हम बनाते हैं matar stuffed methi paratha, जिसके लिए मैंने एक कप मटर लिया है, दो हरी मिर्च, अदरक, तेल गरम करेंगे, जीरा डालेंगे, चटक जाएगा तो उसमें हरी मिर्च और अदरक डाल देंगे और मैं एक कप मटर ली हूँ, उसको इसमें डाल देंगे। मटर दो मिनट भुनने के बाद उसमें हल्दी पाउडर, नमक और मिक्स सब्ज़ी मसाला डाल देंगे जो मैंने घर में तैयार किया है। नरम होने तक इसको पका लेना है। इसको ठंडा करने के लिए एक साइड रख देंगे। अब आटा लगा लेती हूँ। आटा मैंने यहाँ दो कप लिया है और अजवाइन क्रश करके डाल दी हूँ, स्वाद अनुसार नमक डाल दी हूँ और मेथी को भी इसमें मिला के अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। यहाँ हमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ही आटा को गूंदना है, क्योंकि मेथी से भी पानी रिलीज़ होता है, इसलिए हमें थोड़ा थोड़ा ही पानी डाल के आटा गूंदना है और हमें नरम डो लगाना है। मैं यहाँ एक चम्मच घी का इस्तेमाल की थी। घी से टेस्ट बहुत बढ़िया आता है मेथी मटर के पराठे में। इसको छोड़ देंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए, तब तक आटा और सॉफ्ट हो जाएगा। देखिए पंद्रह मिनट के बाद आटा एकदम सॉफ्ट हो गया है। अब यहाँ मैं मटर को मैसर से मैश कर ली हूँ। अब इसमें धनिया पत्ता डालेंगे और इसको एक लोई लेंगे आटा का, उसमें कटोरी की तरफ़ से बनाएँगे, बीच में मटर का स्टफिंग डाल देंगे और इसको बीच में दबाते हुए चारों तरफ़ से घुमाते हुए ऊपर की तरफ़ ले जाएँगे और फिर प्रेस कर देंगे इसको, दबा देंगे इस तरह से और अपनी उंगलियों की सहायता से इसको और फ्लैट कर देंगे। और इस, मैं यहाँ सूखे आटा का इस्तेमाल बहुत कम ही करती हूँ, इसलिए इसको बार बार उठा के बेल रही हूँ, क्योंकि पराठे का कलर चेंज हो जाता है पराठा ज़्यादा परथन लगाने से। देखिए, तवा गरम की थी और उस पर पराठा डाल के सेक रही हूँ, पलट पलट के इसको सेक लेना है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर आया है बिन कम परथन लगाने से, आटा लगाने से। इसी तरह से मैं एक एक करके अपने सारे पराठे को तैयार कर लूँगी। देख सकते हैं आप, इसी तरह से एक एक पराठा मैंने तैयार कर लिया। देखिए, बनने के बाद कितना सॉफ्ट ये पराठे तैयार हुआ है। आप इसे अपनी मनपसंद चटनी के साथ, दही के साथ या किसी ग्रेवी के साथ सर्व कर सकते हैं। एक बार इस तरह से आप मेथी मटर के पराठे ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही अच्छी लगती है। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो आपको मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।